हे बच्चा लोग, देखो ये वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत सीरियस है और इसको समझना भी बहुत ज़रूरी है। यार हमको समझ में नहीं आता कि जो SSC के जो लोग हैं जो copy चेक करते हैं उनके पास ब्रेन when है कि नहीं, कि पी के चले आते हैं या बीबी से झगड़ा करके चले आते हैं। मैं एक स्कोर कार्ड आपके सामने रख रहा हूं और ज़रा आप लोग ये समझने की कोशिश कीजिएगा कि कितना जस्टिस है। अभी एक देखो बच्चे का स्कोर कार्ड है, इस बच्चे का स्कोर कार्ड में मैं सिर्फ रॉ स्कोर की बात कर रहा हूँ, नॉर्मलाइज स्कोर की बात ही नहीं कर रहा हूँ। रॉ स्कोर देखोगे 198.75 स्कोर है English में, 198.75 स्कोर है English में। अगर ये स्कोर होने का मतलब ये रॉ स्कोर है, नॉर्मलाइज स्कोर देखें तो 200 क्रॉस कर गया है। अब यार SSC के जो copy चेक करने वाले बंदे हैं, अगर इसकी copy नहीं चेक करते, अगर अनफेयर मीन की वजह से अगर copy एवेल्युएट नहीं करते, it's okay, समझ में आता है कि बच्चे ने कोई गलती कर रखी है। अब इन्होंने क्या काम कर रखा है, बच्चे को दे रखा है 31 मार्क्स। यार, यार आप सोच के देखो इस बात को कि एक लड़का अंग्रेजी के पेपर में 200 में से 199 नंबर स्कोर कर रहा है और एक copy चेक करने वाला, एसे लेटर चेक करने वाला बंदा ये डिसाइड कर रहा है कि वो एसे और प्रेसी लिखने के लायक नहीं है। 31 नंबर देने का मतलब क्या हुआ? या तो वो पी के आया होगा या तो बीबी से लड़ाई करके आया होगा। 31 नंबर, आपको लगता है ये जस्टिस है कहीं इस बच्चे के साथ? कौन ये मानेगा? और लड़का क्या, लड़का क्या इतना चूतिया है जो पूरे 2 साल तक मेहनत किया उसने, अच्छे से मेहनत की है, अच्छे से नंबर्स निकाला है और इतना स्कोर किया है, और स्कोर इतना करने के बाद उसकी ये हालत है। यही नहीं, नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट देखोगे भाई साहब, ये देखो माइनस चार सौ चौदह, सत्तर नंबर लड़के ने स्कोर किया और इसको आए हैं माइनस चार सौ चौदह। यही नहीं, मैं कुछ और दिखाता हूँ, मेरे को अभी समझ में नहीं आता कि क्या करते हैं यार। 126 नंबर इसके पॉजिटिव थे, अब है माइनस वन थर्टी। यार 2018 का बच्चा है। अब SSC का नॉर्मलाइजेशन का जो फॉर्मूला है वो ये बता रहा है कि भाई आप 126 नहीं माइनस 130 के लायक हो। कसम से क्या अखंड चूतिया है हम। 18 तारीख को अगर पेपर हमारा पड़ा है और हमने 126 स्कोर किया है, इसका ये मतलब हम अखंड चूतिया हैं, हम मतलब पॉजिटिव में नंबर लाने लायक नहीं थे। 130 नंबर। मान लो कोई बच्चा ऐसा है जो पीडब्ल्यू कैंडिडेट है, एस सी कैटेगरी में आता है, जिसको गवर्नमेंट ने एक प्रोविजन दे रखा है कि भाई ठीक है, इस कम्युनिटी में लोग जैसे पीएच के जो बंदे हैं उनको ये पता है कि लाइफ में भगवान ने उनके साथ अनहोनी कर दी है, तो गवर्नमेंट उनको सुविधा देती है कि नहीं आपके हम एक अलग से कोटा बना दे रहे हैं और कुछ सीटें रिजर्व कर दे रहे हैं जिसपे आप मेहनत करके उस सीट पे बैठ के अपनी लाइफ संवार सकते हो, आने वाली जनरेशन संवार सकते हो।
सो वो बच्चे कई बार क्या होते हैं कि थोड़े कमज़ोर होते हैं, तो उनको जो स्पेशल प्रोविज़न मिला होता है उस प्रोविज़न के तहत वो सीट ले पाते हैं। अभी उस प्रोविज़न के तहत आप ये देख रहे हो पेपर 39 स्कोर पॉजिटिव में आया, हो सकता है ये बच्चा सेलेक्ट हो जाता, पर minus fifty minus five seven one, इस बच्चे का स्कोर कार्ड ठीक नहीं है। लेकिन ऐसे पता नहीं कितने, ये तो एक दो स्कोर कार्ड मेरे पास आया, ऐसे सोचो कितने कितने ऐसे होंगे। आपको नहीं लगता है कि ये नॉर्मलाइजेशन का जो फॉर्मूला है इसका ड्रॉबैक है? और, और मैं अभी एक और बात डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। ये तो किसी और बच्चे का, एक सेलेक्टेड बच्चे ने अपना स्कोर जो है नवनीत ने भेजा है। ये तो मतलब वो था कि उसने मुझे मैसेज बोल रहा है कि सर मुझे कौन सा पे स्केल मिल जाएगा, कौन सा पे ग्रेड मिल जाएगा, बच्चा अच्छा है और मतलब MyPathshala का बच्चा है तो पर्सनली क्वेश्चन पूछ लेते हैं ना बच्चे हमें भेज के कि सर हमारा इतना स्कोर बना है, क्या पोस्ट मिल सकती है। सो हम इस मुद्दे पर डिस्कशन कर रहे हैं, दो इंपॉर्टेंट मुद्दा। जैसे मेरा एक दोस्त है, आ, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, मेरे दोस्त को मैं पर्सनली जानता हूँ, हम कॉलेज में साथ में पढ़ते थे, बैचमेट। वो वहाँ के बाद बंदे ने इंडस्ट्री ज्वाइन कर ली, इंडस्ट्री ज्वाइन करने के बाद जो है वापस उसे मन लगा कि गवर्नमेंट जॉब में ज्वाइन है और इस बार तैयारी की। उसका जो है मेंस में मैथ्स और English का स्कोर एक नंबर का ऑसम है। चलो हमें लगता था कि हमें अपने कॉलेज में कुछ नहीं आता था, उस बंदे को भाई सब सीबीएसई बोर्ड का लड़का है, उसे ऐसे लिखने आता है, लेटर लिखने आता है, लेकिन क्या स्कोर मिला है उसे। मैं एक और इंसिडेंट बताता हूँ, प्लीज़ कोई लोग इसे अदरवाइज मत लीजिएगा। कई चीज़ें ऐसी है जो मैं डिस्कस करता रहता हूँ। मैं अपना खुद का स्कोर कार्ड बनाता हूँ 2016 का, इसमें आपको अब समझ में आएगा। दूसरे का स्कोर कार्ड तो समझ में आता है, लोग सही गलत बताएंगे, मैं आपको बताता हूँ। 2016 में जो आया था लेटर लिखने के लिए आया था, वो dos and don'ts of earthquake लिखने को आया था, और मैं बता रहा हूँ कि मैं ये गोड़ के आया था। मुझे आज भी याद है कि डूज एंड डोंट्स पहली बार ऐसा आया था जिस वक्त हमें नहीं पता था कि क्या लिखना चाहिए क्या नहीं लिखना चाहिए था। मुझे आज तक तो लाइंस भी पता है कि मैंने लाइंस क्या लिखा था, ठीक है। इसके अलावा दूसरा आया था, दूसरा जो आया था आपका पता है कि इनफॉर्मल लेटर आया था, भाई को पत्र लिखने के लिए आया था कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम के लिए बहुत सरल होता है, और इतना सरल जो है लेटर वो भी मैंने लिख पाया था। मैंने फॉर्मल लेटर पढ़ा था, फॉर्मल लेटर का फॉर्मेट में ही इसमें ठेका था। मुझे आज भी लाइन याद है, मुझे मैंने इसकी शुरुआत ऐसे की थी कि मुझे पता है मेरे भाई तुम बीटेक कॉलेज में हो तो तुम्हें कंप्यूटर से रिलेटेड चीज़ें पता होती है, मैं थोड़े बहुत इसके ड्रॉबैक है वो बता देता हूँ कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम का रिजल्ट बहुत जल्दी आता है और थोड़ी सावधानी बरतनी होती, बस इसके सिवा और कुछ भी स्टेटमेंट नहीं लिखा था। और 2016 के एग्जाम के बाद मुझे लगा कि यार मेरा टीयर सेकंड तक स्कोर बहुत औसम था, मैं कोई भी पोस्ट अज्यूम कर रहा था, और इस पेपर के बाद मुझे लगा कि मैं फेल हो जाऊंगा, मेरा कोई एजम्पशन ही नहीं था। मैं घर पे बोल रहा था कि मेरा टीयर थर्ड का पेपर बहुत ख़राब हो गया, मैं पास भी नहीं होऊंगा, मेरा एसए लेटर का खराब, और मुझे 73 नंबर मिले थे।
सो, उस ये बात मैंने कई लोगों के साथ शेयर किया है यार कि अगर आप हिंदी में ऐसे लेटर लिखते हो तो एक तो मुझे लगता है कि जो SSC में बैठे हुए लोग हैं, ऐसा तो नहीं बहुत पुराने क्लर्क के पोस्ट से प्रमोट कर कर करके वहाँ पे पहुँचे या रैंडम किसी काय को दे दिया जाता है कि आया आदमी ने डिसाइड किया ये लौंडा लग रहा है यार, इसका ऐसे लेटर खराब नहीं है, आज इसके ऊपर मेहरबानी कर देते हैं, आज इसको नंबर दे देते हैं। अगर उसने सही से मेरी copy चेक की होती तो साला आज मैं कभी ये ना कह पाता मैं सेलेक्टेड हूँ। उसने ये नंबर दे दिया इस वजह से मैं सेलेक्टेड हूँ। मतलब फेज सेकेंड तक मैं बहुत अच्छे स्कोर में था, लेकिन ये वाला पेपर मैंने अगर गोड़ दिया, अगर कोई भी बच्चा लास्ट तक सही परफॉर्म नहीं करता है तो उसको सीट लेने का कोई नहीं मतलब बनता है। इसी तरीके से क्या हो रहा है कि इस बार बहुत अच्छे अच्छे बच्चे हैं, इतने अच्छे अच्छे बच्चे हैं जो बहुत अच्छा बहुत उम्दा लिखते हैं English में। अगर वो लेटर और प्रेसी लिख के आए हैं, उनका स्कोर ऐसे बना हुआ है। चलो मेरा मानना है इस बच्चे को अगर 31 के बजाय 33 नंबर दे दिया जाता तब भी ओके था कि चलो ठीक है 31 नंबर, यार क्या अखंड, कैसे जज करें, कैसे आप जज करोगे, कैसे कोई जज करेगा। और ये अगर चलो एक एग्जाम्पल होता तो हम लोग ये मान लेते कि नहीं जो SSC है और इस बच्चे ने अपना फेज थर्ड का पेपर खराब कर दिया होगा। ये एक एग्जाम्पल नहीं यार, ये एक एग्जाम्पल तो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, पता नहीं कितने ऐसे एग्जाम्पल है यार, पता नहीं कितने ऐसे एग्जाम्पल है। अब ये वाला केस आप साफ साफ देखो, इसको कैसे जस्टिफाई करोगे आप सब लोग, इसको कैसे जस्टिफाई करोगे, जरा देखना जरा। 126 नंबर, बाकी का तो मैं नहीं समझता हूँ, इसका देखो तुम English लैंग्वेज में जो स्कोर है 185, ध्यान से देखना ठीक है। नॉर्मलाइज स्कोर 187 है, इसके दो नंबर बढ़ के आए हैं। मैथ्स में इसके 126 है, मैथ्स में इसके 126 है और इसको मैथ्स में फाइनली माइनस वन थर्टी स्कोर मिला है। अगर ये S C S T candidate हो, मुझे नहीं पता यहाँ पे क्या है, ये S C S T candidate हो तो इसको सीट मिल सकती थी आराम से, अगर ये नॉर्मलाइजेशन का इतना बड़ा इंपैक्ट नहीं पड़ता तो। मान लो अगर मैं बोलता हूँ कि इस बच्चे को अगर, अगर 15 तारीख का या 16 तारीख को पेपर देने को मिलता, तब भी इसका जो मैथ्स का स्कोर है, इसका मैथ्स का स्कोर 100 से लेके 120 के बीच में कम से कम में आता। तो यहाँ पे जो स्कोर होता 100 से लेके 120 होता, नॉर्मलाइज्ड होता, तो इसके भी 170 नंबर होते, इसके भी 170 नंबर होते। तो क्या SSC ये डिसाइड करेगी, क्या SSC ये डिसाइड करेगी कि लक के बेस में बच्चा अंदर जाएगा? यार ये तो कोई मीन नहीं। नॉर्मलाइजेशन का जो कैलकुलेटर डाला गया था वो इस वजह से कि कोई लक के बेसिस पे ना जाए। नॉर्मलाइजेशन का कैलकुलेटर इसीलिए ही डाला गया था, इसलिए नहीं डाला गया था कि लोग लक के बेसिस पे आप अंदर जाएं। अब ये क्या है, ये अनलकी हो गया। 18 का जिसको पढ़ा उस दिन पेपर अच्छा हुआ और बाद में जब रिजल्ट आया तो पता चला उस दिन उसके लिए कयामत ढह गई।
बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा यार उल्टा सीधा कैलकुलेटर चला है। और I think I think कि सबको इस बात को लेके यार ना आवाज़ उठानी चाहिए कि कैलकुलेटर में बदलाव हो। कैलकुलेटर में बदलाव नहीं होगा तो बहुत सारे बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ होगा। बहुत सारे डिजर्विंग कैंडिडेट SSC के अंदर नहीं होंगे और बहुत सारे डिजर्विंग कैंडिडेट जो है वो बाहर ऐसे तैयारी पे तैयारी रखेंगे और बहुत सारे ऐसे लोग जो SSC के अंदर औरों के कंपेयर में डिजर्व नहीं, वैसे डिजर्व करते होंगे, लेकिन अगर दो कैंडिडेट है, एक ने अगर 20 स्कोर कर रखा है, एक ने 19, तो 20 वाला डिजर्विंग है, 19 वाला डिजर्विंग नहीं है, इस बिहाफ पे डिसाइड होता है। तो इस तरीके के कैलकुलेटर पे इस वाले बंदे को सीट मिलेगी, इस वाले बंदे को सीट नहीं मिलेगी। ये बहुत ज़्यादा अनफेयर चीज़ है। और आपको नहीं लगता है कि ये गलत है? अगर आपको लगता है कि गलत है, ये चीज़ें सही नहीं है, तो ये ये जो मैसेज है ये आप और लोगों तक भी पहुंचाइए। और उसके पहले आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में अपनी राय बताइए कि आप इन सब पहलुओं पे क्या सोचते हो, आपका क्या कहना है इस मुद्दे को लेके, हमें क्या SSC तक अपनी बात पहुंचानी चाहिए कि इस तरीके का जो है, ये दो इश्यूज तो मेजर है कि नॉर्मलाइजेशन का कैलकुलेटर वो सही करें, दूसरा चीज़ है कि ये जो copy चेक करने में यार एरर हो रहा है ना, ये ना हो। ये हो रहा है English English में एसे और प्रेसी लिखने वाले बहुत सारे बच्चों के साथ ये होता है। तो ऐसे डिसाइड ना करें कि कोई बच्चा जो है 200 में 200 English में स्कोर कर सकता है और एसे और लेटर नहीं लिख सकता है। ये चीज़ें बिल्कुल सही नहीं है। अभी इसके पहले मैंने बात किया था, एक बच्चे का मैथ्स में 200 200 स्कोर है, एक सौ पंचानवे बटा दो सौ स्कोर है English में, और वो लिस्ट में है ही नहीं है, वो लिस्ट में है ही नहीं है। फेज़ वन में भी उसका ऑसम स्कोर है। तो ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं। तो इस तरीके के केसेस कब बंद होंगे? SSC जानबूझ के चाहती है कि फेज़ टू फेज़ थ्री के बाद एक फेज कचहरी में चले। ये जानबूझ के किया गया काम है कि कचहरी में एक फेज चलाया जाए और केस कर दिया गया है SSC पे, SSC पे केस कर दिया गया है। इससे क्या होगा? इससे प्रोसेस लंबा होगा और लंबा होगा और लंबा होगा और पता नहीं क्या होगा यार, पता नहीं कब क्या काम करेगी। प्लीज़ अपने राय आप लोग नीचे लिखिए, कमेंट सेक्शन में बताइए आप क्या सोचते हैं इस मुद्दे पे, इस चीज़ को लेके। इस चीज़ को अगर आपको लगता है कि आवाज़ उठानी चाहिए तो ये आवाज़ को बुलंद कीजिए, लेकिन एटलीस्ट कमेंट सेक्शन में बताइए कि इन दोनों पहलुओं पे, इन दोनों मुद्दों पे आप क्या सोचते हो।